हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
नमस्कार। jyotish gyan में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज इस अंक में हम बात करेंगे तुला राशि के जातकों के बारे में। तुला राशि के जातक मई महीने में क्या विशेष उपाय करें, ये उपाय कौन-कौन कर सकता है ये भी बता देते हैं। जिन जातकों की तुला राशि है, जिन जातकों का तुला लगन है या महीने के हिसाब से जिनकी तुला राशि बनती है, वो भी ये उपाय अवश्य कर सकते हैं। इसी के साथ साथ कुछ ग्रहों का परिवर्तन इस महीने में कैसा रहेगा वो आपको बताएंगे। उससे पहले एक बहुत खास बात, मन की बात हम आपसे कह देना चाहते हैं। कई बार किसी बीमारी से लड़ते लड़ते लंबा समय लग जाता है, रोग लंबे समय तक चलता है, अनेकों ट्रीटमेंट करने पड़ते हैं, तब जाकर के हम स्वस्थ होते हैं। क्योंकि शरीर का मामला है, लड़ना पड़ता है बीमारी से, ठीक भी होना ज़रूरी है। ये भाग्य का मामला है। तो ऐसे ही कई बार आप लंबे समय तक उपाय करते हैं, लेकिन जब आपको लगता है कि कोई रास्ता नहीं मिल रहा है, किसी उपाय से कोई लाभ नहीं मिल रहा है, तो मन में ऊब आने लगती है, अरे रहने दो, कुछ नहीं करना, कुछ नहीं होने वाला। तो ये नकारात्मकता मन में आने लगती है। तो बस मेरा आपसे यही कहने का मतलब है कि जैसे ट्रीटमेंट करते हैं ना, लंबे समय तक कई बार कई बार कई तरह की दवाइयाँ बदलनी पड़ती हैं, तो ऐसे ही उपायों की दुनिया होती है। बस आपको नर्वस नहीं होना, आपको उदास नहीं होना, आप मन से देखो, आप भगवान का ही नाम ले रहे हैं ना, आप कोई अच्छा ही दान पुण्य कर रहे हैं ना, आप अच्छा काम कर रहे हैं, बस आप करिए, आपको ज़रूर रिलीफ मिलेगा। बस यूँ समझ लो कि थोड़ा सा बाकी है समय, जो ख़राब समय है। अब देखो, हम अपनी बात पे आते हैं। इस महीने कुछ ग्रहों का परिवर्तन भी है, वो भी जान लेते हैं, क्योंकि ग्रहों के परिवर्तन से ही भाग्य में परिवर्तन आता। ग्रहों का प्रभाव पूरी सृष्टि के ऊपर पड़ता, हमारे ऊपर, सबके ऊपर आता है, पशुओं के ऊपर आता है, पक्षियों के ऊपर आता है, वनस्पतियों के ऊपर आता है, सबके ऊपर आता है। क्या प्रभाव है ये भी देखें। सूर्य का किस प्रकार से सूर्य आदि ग्रहों का बदलाव है ये भी जानें। सूर्य 14 मई से वृषभ में जा रहे हैं, मंगल 5 मई से कुंभ में, बुध 9 मई से वृषभ में और 24 मई से मिथुन में राहु के साथ युतिबद्ध हो जाएंगे। गुरु मकर में, शुक्र आपकी राशि के जो स्वामी हैं वो वृषभ में, यानी कि सब राशि के हो गए। शनि मकर में और राहु मिथुन में। शुक्र जो हैं वो वृषभ में चले ही रहे हैं। तो आपके लिए प्रसन्नता की बात है। हर महीने कुछ ऐसी तारीखें भी होती हैं जो कहीं ना कहीं वो तारीखें अशुभता का संकेत देती हैं। वो तारीखें कौन सी हैं सुन लीजिएगा। लिब्रा वाले जितने भी हैं, 4 मई, 13 मई, 23 मई, 24 मई और 31 मई, इन तारीखों में थोड़ा सा हम सावधानी बरतें हर तरह से। अब कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे साथ घटनाएं घट सकती हैं। गुप्त शत्रु से हम सावधान रहें मई के महीने के अंत तक। सेहत के अंदर इस महीने अच्छा सुधार होने के पूरे पूरे चांस हैं। एक एक राशि से संबंधित लाखों लोग होते हैं। अब आप ये ना समझे कि इस राशि के जातक आप अकेले हैं, लाखों लोग हैं। कोई हंस रहा है, कोई रो रहा है, कोई बीमार है, कोई गा रहा है। सभी का भविष्य एक सा नहीं हो सकता। तो कहने का मतलब जिनकी सेहत में कमजोरी चल रही है तो उनको इस महीने सेहत में सुधार मिलेगा। गुप्त शत्रु से चिंता बढ़ सकती है, सावधान रहें। महिला साथी का अच्छा सहयोग इस महीने मिलेगा और कहीं ना कहीं रोजगार के अवसर भी इस महीने अच्छे प्राप्त होंगे। खैर, अब इस महीने हमें उपाय क्या करना है और किस दिन करना है ये भी आप जान लें। शुक्रवार का दिन हो, शुक्रवार के दिन हमें सुबह स्नान आदि करके जो आप अपनी दैनिक स्तुति प्रतिदिन की करते हैं, जो भी आपकी पूजा है, जो भी आप जिससे जुड़े हैं, वो आप कर लीजिएगा। करने के उपरांत आप शुक्र का ध्यान करें और शुक्र का ध्यान करने के साथ साथ आप मन से ऐसी प्रार्थना करें कि हे शुक्र, आप हमारा कल्याण करें। तो अभी मैं एक छोटी सी ध्यान स्तुति पढ़ूंगा हिंदी में, तो आपको वो हिंदी में ही अपने साथ पढ़नी है। कितनी बार? 5 बार या 7 बार, क्योंकि शुक्र जो है 2 नंबर और 7 नंबर, ये दो राशियां शुक्र को प्राप्त हैं। तो आप 5 बार कर लें या 7 बार कर लें, क्या बोलना है आपको अब आप उसे नोट डाउन कर सकते हैं या बाद में कार्यक्रम देखने के बाद कर लेना। हमें बोलना है, जो श्वेत वस्त्र धारण करने वाले, श्वेत विग्रह वाले, मुकुट धारण करने वाले, चार भुजा वाले, शांत स्वरूप, अक्षय सूत्र, कमंडलू तथा जय मुद्रा धारण करने वाले हैं, वे दैत्य गुरु शुक्राचार्य मेरे लिए वरदाई हों, मेरा कल्याण करें, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। दोबारा सुने, जो श्वेत वस्त्र धारण करने वाले, श्वेत विग्रह वाले, मुकुट धारण करने वाले, चार भुजा वाले, शांत स्वरूप, अक्षय सूत्र, कमंडलू तथा जय मुद्रा धारण करने वाले हैं, वे दैत्य गुरु शुक्राचार्य मेरे लिए वरदाई हों, मेरा कल्याण करें, मैं उन्हें प्रणाम करता हूँ। बस, चाहे मई के सभी शुक्रवारों में ऐसा कर लें या केवल तीन शुक्रवार ये हिंदी की स्तुति, ध्यान स्तुति केवल आप शुक्र का ध्यान करते हुए पढ़ें पांच बार या सात बार। शुक्रात्मक बीज मंत्र, शुक्र का बीज मंत्र एक माला या पांच मिनट। बीज मंत्र सुन लें। ओम द्राम द्रीम द्रोम शह शुक्राय नमः। ओम द्राम द्रीम द्रोम सह शुक्राय नमः। ये पांच मिनट पढ़ें। शुक्रवार के दिन श्वेत वस्त्र, सफ़ेद रंग के श्वेत वस्त्र धारण करें। यदि कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। और पक्षियों को चावल उबाल करके खिलावें, बहुत अच्छा रहेगा। गेहूं से बनी रोटी, जैसे मकई की भी लोग बहुत बना लेते हैं, नाना भांति की बनाते हैं, तो गेहूं की रोटी आप गाय को ज़रूर खिलाएं, बहुत अच्छा इससे लाभ मिलेगा। और जैसे मैंने बताया है, सुबह सुबह ये स्तुति आप शुक्रवार के दिन ज़रूर करें। और एक उपाय और, अपना भोजन करने के बाद, दोपहर को आपने भोजन किया या जब भी करते हैं, और शाम को या रात को जब भी आप भोजन करते हैं, जो आपका समय, भोजन करने के उपरांत थोड़ी सी मिश्री आप उसे जिह्वा पर रखें, उस समय बोलें ओम शुक्राय नमः। टॉफ़ी की तरह उसे चूसते रहें कुछ देर। बस ये उपाय हैं बड़े, मतलब आप सोचोगे बड़े अजीबोगरीब से उपाय शर्मा जी ने बताए इस बार, क्योंकि देखो भाई, बहुत लोगों के मन कुंठित हैं, बहुत लोग परेशान हैं, उधर इस वायरस का भय, बहुत सारी बातें हैं। तो हमने भी यही प्रयास किया है कि प्रार्थना के रूप वाले उपाय मई महीने में आपको बताए जाएं और बिल्कुल आसान उपाय आपको बताए जाए। अब मिश्री है, मिश्री में शुक्र का वास होता है, तो इसलिए आप शुक्र से संबंधित कोई पदार्थ का दान करते हैं या उसका सेवन करते हैं किसी भी चीज़ का ऐसी का, उससे भी हमें शुक्र का रूप आता है और हमें लाभ मिलता है। अब जो शुक्राचार्य हैं, इनके गुरु हैं भगवान शिव। आप भगवान शिव की साधना स्तुति भी शुक्रवार के दिन कर सकते हैं। घर में बैठ के चाहे शिव चालीसा पढ़ें, ओम नमः शिवाय पढ़ें, कुछ भी आप पढ़ें, आपको बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। और एक और अद्भुत उपाय इसी के साथ साथ और ज़रूर जानिएगा कि शुक्रवार के दिन शाम को, शाम के समय जब जब सूर्य ढलने को होता है, छिपने को होता है, आप जिधर सूर्य छिपता है यानी कि पश्चिम दिशा की तरफ आप मुख करके सात बार ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः सात बार खड़े हो जाएं, कहीं भी घर में एक कोने में, कहीं भी छत पे कोने में, जहाँ भी बालकनी में, और सात बार, क्योंकि सूर्य के ऊपर क्षितिज पर हमें शुक्र नजर आते हैं कई बार, तो आप संध्या के समय सात बार ओम शुक्राय नमः ज़रूर बोलें। आपके मनोबल के ऊपर, आपकी राशि के ऊपर, आपके ग्रहों के ऊपर एक अच्छा खासा प्रभाव आएगा। जातक जिस राशि से जुड़ा होता है उस राशि के ग्रहों का प्रभाव जीवन भर उसके ऊपर बना रहता है। तो मई महीने में आप मेरे सभी दर्शक जितने भी हैं, साधक हैं, ये उपाय ज़रूर करें। और मई के बाद जून, जून के उपाय कुछ अलग अंदाज में, अलग तरीके से हम आपको ज़रूर बताएंगे। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। नमस्कार।
मैं स्टूडेंट हूँ तो मैं शाम के टाइम में ट्यूशन जाती हूँ, पढ़ती हूँ, तो आपका प्रोग्राम कभी कभार मिस कर देती हूँ। तो मम्मी ने मुझे एक मंत्र सिखाया था, जब से मैं वो बोलने लगी हूँ ना, एक पॉजिटिविटी मेरे अंदर आई है। मतलब ये मंत्र के बाद मैं डेली इसका जाप करती हूँ 21 बार, सुबह शाम दोनों टाइम, तो मुझे बहुत पॉजिटिविटी मिलता है।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रो.धर्मेन्द्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।